ये आका इश्वानी रायपुर है रादेशी के समचार बुल्ठिटनी के साथ मैं शशी कांथिया दाओ और आप पेशा आज के मुखे समचार केंदर सरकार ने जल जीवन मिशन के तहट 36 गड़ को मिलने वाली उंदान राशी चार गुना बढ़ा कर करीब 1900 करोड रुपय की कुरोणा संक्रमन की सिती में सुधार को देखते हुए राजी के सभी शास की कार्यालेव में सुमवार से अधिकारी कर्मिचारियों की शत्र प्रतीशत उपस्ति अनिवार की गई मुख्यमंत्री ने आज राजदान गाउं और धंतरी जिले में करीब 828 करोड रुपय के विविन विकास कारियों का लोकारपन और भूमी पुजन किया और कांग्रेस ने पेट्रोल डिजल की कीम्तों में बढ़ोत्री के खिलाफ आज राजदी के विविन इस्थानों में धर्णा प्रदशन किया कुरोन संक्रमन को देखते हुए शोताओं से पेल है कि लापरवाही न बढ़ते और इन आसान उपायों का पालन सुनिश्यत करें मास्क लगाएं, दो गच की सुरक्षित धुरी बना रखें, बार बार हाथ धोएं, चेहरा साफ रखें और टीका जरूर लगवाएं लोगों को कोविड से सम्मधित जानकारी देने और उनके मारदर्शन के लिए राष्ट्री हेल्पलाइन नमबर कारिय रथ है 36 गड़ के लिए हेल्पलाइन नमबर है 104 और 0771-22-35-091 साथ ही राष्ट्री हेल्पलाइन नमबर है 1075 कोविड 19 से बचाओ और सुरक्षित रहने के तीन उपाएं मास्क लगाएं दो गस दोरी है जरूरी सुरक्षित दोरी रखें हाथ हर मू साफ रखें अब समचार विस्तार से जले जीवन मिशन के इंतरगत 36 गड़ को दी जाने वाली अनुदान राषी को केंद्री सरकार ने करीब 4 गुना बढ़ा दिया है पिछले वर्ष इस मिशन के लिए 36 गड़ को केंद्री अनुदान के रूप में करीब 445 करोड रुपे की राषी दी गई थी अब चालू वित्ती वर्ष के लिए केंद्र सरकार ने इस अनुदान राषी को बढ़ा कर करीब 1909 करोड रुपे कर दिया है इस मिशन का उदेश ग्रामिन चेत्रों के प्रतेग घर में वर्ष 2023 तक नल के माध्यम से जल आपूर्ती सुनिशित करना है केंद्री जल शक्ती मंत्री गजेंद्र सीही शेकावत ने राजी के आवंटन में चार गुना वृद्धी को मंजूरी प्रतान करते हुए 36 गड़ को भरोशा दिलाया है कि प्रतेग घर तक शुद्ध पे जल पहुँचाने के लक्ष को प्राप्त करने के लिए राजी को हर संभव सहायता प्रतान की जाएगी 36 गड़ में करीब 19,000 गाओं में रह रहे लगभ 45 लाख परिवारों में से वरतमान में करीब 6 लाख गरामिन परिवारों के घर तक ही नल से जल क्या पूरती हो रही है अभी करीब 49 लाख गरामिन घरों में नल जल कनेक्शन पहुचाना पाकी है प्रदेश में कुरूना संक्रमन की दर लगतार घट रही है राज में पॉजिटिविट इदर गिर कर 2.3 प्रतिशत रह गई है कल हुए करीब 45 लाख सेंपलों की जाच में 1034 लोग संक्रमित पाए गए है प्रदेश में अब तक 9,54,390 मरीज स्वस्थ हो चुके है इनमें से करीब 80% मरीजों ने होम आईसोलेशन में इलाज करा कर करोना को मात दी है वर्तमान में 17,000 सेधिक मरीजों का इलाज विबिन अस्पतालों और होम आईसोलेशन में चल रहा है इस बीच प्रदेश में लोगों में टीका करन को लेकर खासा उत्साह देखा जा रहा है अब तक प्रदेश में 18-44 वर्ष की आई वर्ग के 9,9,000 सेधिक लोगों को कोविड वैक्सिन लगाई जा चुकी है वहीं कल स्वास कर्मियों, फ्रेंट लाइन वर्कर्स और 45 वर्ष से अधिक आई वर्ग के करीब 6,000 पात्र लोगों को टीके लगाए गए अब तक प्रदेश में सभी आई वर्ग के 72,16,000 सेधिक लोगों को कोरोना का टीका लगाया जा चुका है उधर जानगे चापजिला कलेक्टर जीतेंदर कुमार शुकला ने आज टीका करन की प्रगती की सामिप छाकी इस दोरान उन्हें कहा कि जिले के ग्रामिन अंचलों में अभी भी टीका करन को लेकर भ्रम की इस्तिती बनी हुई है उन्होंने अधिकारियों से कहा कि वे ग्रामीनों को टीका करन के फायदे बताएं और उन्हें प्रेदित करें राजी सरकार ने कोरोना संक्रमन की इस्तिती में सुधार को देखते हुए अब राजी के सभी कारियालियों में आगामी 14 जून से सभी श्रीणी के अधिकारी कर्मचारियों की शत प्रतीशत उपस्ति अनिवारी कर दी है कारियालियों में आम जंता के प्रवेश को COVID-19 के लिए निर्धारित दिशा निर्देशों के पालन के शर्टवर शितिल किया गया है सामाने प्रशासनी भाग द्वारा इस समन्द में सभी भागों, कलेक्टरों और विभागत धक्षों को निर्देश चारी कर दिया गया है प्रतिबंधित किया गया था। इस बीच एक दूरूग की कलेक्टर ने अनुलॉक की प्रक्रिया के तहत जिले में सभी बासारों को रात आठ बजे तक व्यावसाय करने की अनुमती दे दी है। पहले शाम 6 बजे तक व्यावसाय करने की छूट दी गई थी। इसी तरह धमतरी जिले में मुख्यमंत्री ने 271 करोड इंक्यावन लाक रुपए की लागत की 270 विकासकारियों का लुकारपन और भूमी पुजन किया। वहीं मुख्यमंत्री कलमुंगेली और बिमेतरा जिले को 449 करोड पैसे अधिक के विकासकारियों की सौगात देंगे। 36 गड़ उचिन्याले ने टूल किट मामले में पूर मुख्यमंत्री डॉक्टर रमसी और भाजपा की राश्टी प्रवक्ता संबित पात्रा की याचिका पर फैसला सुरक्षित रखा है। अधालत में इस मामले में राजशासन को 3 सबता के भीतर जवाब पेश करने का निर देश्टिया है। गोर तलब है कि टूल की टमामले में दस्तावेज साजा करने को लेकर पूर मुख्यमंत्री डॉक्टर रमसी और भाजपा की राश्टी प्रवक्ता संबित पात्रा के खिलाफ राजधानी राइपूर के सिविल लाइन सहित विभी नथानों में एफ आया करने के नर्देश दिये हैं। राजपाल ने कहा है कि है विद्यार्थ्म के भविसे से जुड़ा विशय है। उन्होंने स्वास्त सच्चिव को इस मेडिकल कॉलेज के धिकरान करने के संब्द में जल्द से जल्द कारवाई करने के फिर नर्देश दिये। कि भाजबा के वादा निभाव अभ्यान के तहत राजी सरकार से सवाल पूछे जाएंगे उन्होंने राजी सरकार पर आरोप लगाया कि धाई वर्ष बीट जाने के बाद भी घुशना पतर में किये गए शराब बंदी के वादे को पूरा नहीं कर पाई है प्रदेशी कांगरेस ने आज राजधानी राइपूर से अज़र प्रदेश के सभी विकास खनबुख्यालियों में धरना प्रदशन किया इस दोरान पार्टी पधाधिकारियों और कारिकरताओं ने पेट्रول पंपों के सामने सांकेती ग्रूप से विरूद प्रदशन किया राजधारी राएपुरों प्रदेश कांग्रेश अद्धिक्ष मुहन मरकाम ने शास्त्री चोकेसित पेट्रोल पंप के सामने धरना प्रदेशन किया वहीं पार्टी के राष्टे सचिव विकास उपाध्याय ने भी धरना प्रदेशन में भाग लिया इसी तरह विधान सभाध चोकेसित पेट्रोल पंप के सामने धर्दीमा की विधायक अनीता शर्मा के नेतरतों में पार्टी कारिकरताओं ने धरना दिया प्रदेश के नेक जिला और ब्लाक मुख्यालेों से भी कांग्रेस पधादिकाईयों और कारिकरताओं द्वारा पेट्रोल पंपों के सामने धरना प्रदेशन किया जाने की खबर है 36 गड़ संस्क्रत विध्या मंडलम रायपुर द्वारा आजोजित कप्छा नौमी और दस्वी के परिक्षा प्रणाम आज घोशित कर दी गए इस साल मुख्य परिक्षा कोविट नाइंटिंग के मद्दे नजर असाइन्मेंट के अधार पर आजोजित की गए थी इस बार परिक्षा का प्रणाम शत्र प्रतिशत रहा सुत्मा जिले में आज एक इनामी सहीत आठ मावादियों ने आत्म समर्पन कर दिया इन में एक धंपती भी शामिल है मिली जानकारी के नुसार इन मावादियों ने कलेक्टर, पुलिस अधिक्षक और सियार पिएफ के डियाईजी के समक्ष आत्म समर्पन किया इस जोरान उन्हें प्रोप्साहन राशी के रूप में दस दस हजार रुपे दिये गए राजनिन गोजिले में कल हुई एक सड़क दुरगटना में चार महिला मजदूरों की मौत हो गई वही ग्यारह अन्य मजदूर घायल हो गए है मिली जानकारी के नुसार जिले के डूंगर गाउं थानाक शेतर के अंतरगत अरजुनी और राता पाइली गाउं के बीच कल शाम एक चार पहिया वहन अन्यंतरित होकर सड़क किनारे पीड से जा टकराया इस हादसे में वाहन में सवार चार महिला मजदूरों की मौके पर ही मौत हो गई वहीं हादसे में घायल मजदूरों को अस्पताल में भरती कराया गया है पूरु केंद्री मंत्री स्वर्गी विद्या चरन शुकल की आजपुनेती थी है इस मौके पर राजधानी रायपूर सहीत प्रदेश भर में विफिने कारिक्रम आजोजित कर स्वर्गी शुकल को सुरधांजरी दी जा रही है आज राजधानी रायपूर सहीत कई इलाकों में बारिश होने की खबर है मौसमी भाग ने आगामी 24 घंटों के दोरान प्रदेश के कुछ इस्थानों पर मध्यम से भारी तथा एक दो इस्थानों पर भारी से अति भारी वर्षा होने की चेताउनी दी है साथी प्रदेश के कुछ इस्थानों पर आकाशी बिजली किरने की संभावन भी चताई है प्रदेश के अधिकांस इस्थानों पर हलकी से मध्यम वर्षा होने अथवा गरच चमक के साथ छेटे पढ़ने की संभावना है मध्य छेत्र में एक दो इस्थानों पर अती भारे बारिस ग्यारा से तेरा के बीच में तथा कुछ इस्थानों पर भारी वर्षा होने की संभावना है अंतने मुखे समाचारिक बर फिर केंदर सरकार ने जल जीवन मिशन के तह 36 जीवन को मिलने वाली अनुतान राशी चार गुना बहाकर करीब 1900 करोड रुपे की कुरोना संक्रमन की सुधार की सिधी को देखते हुए राजी के सभी शास्की कारियालों में सुमार से दिकारी कर्मिचारियों के शत्व प्रतिशत उपस्तिय अनुवारी की गई मुठ्मंत्री ने आज राजनांगाउं और धमतरी जिले में करीब 828 करोड रुपे के विन विकासकारियों का लोकारपन और भूमी पुजन किया और कांग्रेस ने पेट्रोल डिजल की कीमतों में वहोत्री के खिलाफ आज राजी के इभिन इस्थानों में धर्णा प्रदर्शन किया इसे के साथ प्रादेशिक समचार भल्टिन समात्वाग नमस्कार प्रण प्रदर्शन किया राज़ कि शपते ही प्रदर्शन कि यद राज़ को समचार भल्टिन समात्वाग नमस्कार कि अजरते ही आजी प्रदर्शन कि रड़ चमस्टर्णाव